चोपड़ाई जोपड़ाई जोपड़ाई चोपड़ाई आपका हर्दिक्ट स्वागत करता हूँ मेरे प्यारी बच्चो थ्री मॉस्ट अफ स्टेट्स के रेजिस्टेशन स्टार्ट हो चुके हैं इन में करनाट का गुजरात और पंजाब स्टेट है मैं आपको इस वीडियो में इसकी स्टार्टिंग डेट लास्ट डेट और सेडूल के बारे में बताऊंगा और साथी साथ ये भी बताऊंगा कि आपको रेजिस्टेशन कैसे करना है रेजिस्टेशन में क्या प्रोब्लम आ सकती है और कौण-कौण से डोकूमेंट्स आपको अपलोड करने है उसके बारे में भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं करनाटका स्टेट की तो जैसा कि आपको पता है करनाटका एक पोपुलर स्टेट है यहां के अच्छे medical colleges हैं और इसमें fee से थोड़ी सी medium होने के बाद भी स्टुडेंट इसमें admission लेना अपना सोभागे समझते हैं तो करनाटका स्टेट की जो वेबसाइट है cetonline.karnatka.gov.in.kea.need2023 है इस वेबसाइट पर जैसे ही आप विजिट करेंगे इस परकार का interface मिलेगा आपको यहां information platine मिलेगा इसके बाद में online application form जहां से आपको apply करना है उसका link मिलेगा eligibility clause मिलेगा कि आपकी क्या eligibility है आप कौन से eligibility में आते हैं और इसके बाद में guideline मिलेंगी candidates के लिए जो यहां करनात का state में admission लेना चाते हैं तो आप इसका एक बार information platine पढ़ लीजिए इसमें सब कुछ दिया गया है और guideline में भी सब कुछ दिया गया है फिर भी हम समय समय पर इसके बारे में वीडियो बनाते रहते हैं इसके बारे में जो rules regulation है इसके बारे में भी मैं आपको बता दूँगा अब इसमें जैसे ही हम इसकी online application के लिए यहां पर click करेंगे application form fill करने के लिए इस पर click करेंगे तो click करने के बाद इस परकार का interface आएगा select में आपको yes option select करना है yes option select करने के बाद में आप यहाँ पर अगर पहले आपने registration कर रखा है तो login पर click करेंगे, new user नई बार registration कर रहे हैं यानि पहली बार registration कर रहे हैं तो new user पर आप click करेंगे, अगर आप अपना application number भूल गए हैं तो यहाँ application number जान सकते हैं और password भी आप यहाँ से retrive कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर new user पर click करूँगा, यहाँ पर new user पर click करेंगे तो इस प्रकार से एक interface आएगा, वहाँ से आप form apply करके form fill कर सकते हैं, normally सी form fill होता है, इसमें ज्यादा इतना ज्यादा सब कुछ नहीं है, इसमें आपको जो करनाटका state candidate हैं, उनका online, sorry, offline documents verification होता है, और जो other state है non करनाटका के states के student हैं, उनके लिए यहाँ पर जो documents हैं, वो online ही upload करना पड़ता है, और online ही उनका verification होता है, उनको offline मलेस वरम बैंगलोर जाने की आवश्यक्ता नहीं है, जो online के लिए documents upload किये जाते हैं, 10th, 11th, 12th की mark seat, need का result इस प्रकार के documents इसमें upload किये जाते हैं, एक single PDF file मे यह documents आप एक जगे PDF file बनाके upload कर सकते हैं, photo और signature वगरा, सभी forms में state के forms से upload होते हैं, तो इसी प्रकार से करनाटका के state में भी आप photo और signature upload करके, एक single PDF file जो documents verification के लिए होती है, वो upload कर सकते हैं, non करनाटका state के लिए documents verification के लिए तो जाना नहीं होता है, लेकिन ऐसे candidate जो non करन करनाटका के हैं, और NRI, special reservation लेना चाहते हैं, जैसे सेंट्स जोन वगरा में हो गया, तो वो candidate को offline मलेशोरम बैंगलोर में offline documents verification कराना होगा, उसका schedule जारी कर दिया जाएगा website पर, तो वो हम आपको समय पर बता देंगे, तो यह करनाटका state की बात है, यहां करनाटका state में आप हैं, और जो OCIPIO और NRI foreign national candidate हैं, उनके लिए class Z यहां fill करना है, और बकी यहां class देवे हैं, जो करनाटका state के domicile candidate हैं, वो यहां से देखकर जो जिस eligibility में आते हैं, वो यहां fill कर सकते हैं, तो करनाटका state के बात में हम बात करते हैं, गुजरात state की, तो गुजरात state के भी registration हो ग candidate यहां की domicile रखते हैं, तो यहां पर pin purchase करने के बाद आप यहां apply कर सकते हैं, इसमें सारा procedure दिया गया है, help center की list दी गी है, process of online admission के लिए, instructions online registration के लिए, यहां पर पूरा एक example देकर समझाया गया है, कि आपको गुजरात state का form कैसे fill करना है, तो मैं सोचता हूँ, यहां से आपको सारी help मिल जाएगी, कोई problem नहीं होगी, फिर भी अगर आपको कोई problem होती है, तो contact number पर आप इनके help line number पर बात कर सकते हैं, अब इसका जो एक बार हम schedule देखें, तो online pin purchase 15 July 23 से है, 24 July last date रहेगी इसकी, यह online registration की भी same date है, documents verification होता है, यहां help center पर वो 17 July से लेके 25 July 23 तक हो और security money है, वो 10,000, total 11,000 rupees है इसमें, तो आप अगर कोई भी problem आती है आपको गुजरात स्टेट के लिए, तो इनके help line number पर बात कर सकते हैं, अब गुजरात स्टेट में MBBS, BDS admission में तो जिने ने 11, 12 यहां गुजरात से कर रखिये, वो candidate domicile रखते हैं, इसके अलावा, अगर क स्टेट का कोटा होता है, वो सभी में होता है, सभी स्टेट में होता है, तो उनके registration भी start हो गए हैं, उनको यहां 12th class गुजरात स्टेट से पास करने के अवश्यक्ता नहीं है, यह किसी भी स्टेट से पास हो सकते हैं, 15% आयूस के लिए इसमें admission ले सकते हैं, और वो भी registration इ एक open state है, अब बात करेंगे हम पंजाब state की, पंजाब state भी एक close state है, लेकिन यहां second round से BDS course के लिए other state candidate भी admission ले सकते हैं, अगर वहां के BDS में कोई seat vacant रही तो उस condition में other state candidate admission ले सकते हैं, लेकिन यहां CMC लुधियाना है, जिसमें five states all India candidates के लिए लखी गई हैं, उनमें कोई भी candidate admission ले सकता है, यह एक private institute है, लेकिन reputed institute है, इसलिए हर एक candidate का सपना होता है, इसमें admission लेने का, फीज ज्यादा है, इसकी बावजूद भी इसकी काफी cut-off रहती है, अब पंजाब state की जो website है, bfuhs.ac.in पर जैसी हम विजिट करेंगे, इस परकार का interface आएगा, click here to apply online MBBS BDS admission underneath UG23 पर click करेंगे, यहाँ यह जो आपको interface दिखाई दे रहा है, यह इसकी online portal का है, registration पर click करेंगे, यहाँ पर आज prospect भी download कर सकते हैं, और आपने apply कैसे करना है, इसका भी दिया गया इस system और important dates के बारे में भी दिया गया, इसमें 13 July से registration स्टार्ट है, और 20 July 23 इसकी last date है, online payment आप 21 July 23 तक कर सकते हैं, registration पर click करेंगे, जैसी registration पर click करेंगे, तीन इस state में यह form फिल होगा, फिल registration form करना है, फिर apply photo signature और other documents करना है, इसके बाद application form का print ले लेना है, simple application form है, इसको आप apply कर सकते हैं, proceed next पर click करके, तो यह तीन जो most state है, उनके registration के बारे में था अभी राजस्त इन states के भी registration जल्द ही start हो जाएंगे, वेस्ट बंगाल, उत्राखंड और हिमाचल के form भी जल्द start हो जाएंगे, तो जैसी यह form start होंगे, हम आपको inform कर देंगे, मिलेंगे नई अपडेट के साथ, नए वीडियो में तब तक मैं हरसाई चोपड़ा आपसे लेता हूँ, हाएंगे, उक जाएंगे धाएंगे, व। 뭐 जाएंगे, विछ बंगांगे, झालोगल के वे से जाईको के तवड़ा है, वे यपाएंगे, आपकोन देंगे, ऑलुपर्णद के जालोगे, यब हैने हैंगे, प्युपर्ड़ा Ser